नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के कई इलाकों में 11 मई से बारिश के आसार। चक्रवाती तूफान आसानी का Jharkhand के कुछ जिलों में मामूली असर दिखने के आसार हैं। मौसम विभाग के अनुसार 11 से लेकर 13 मई तक संताल, कोयलांचल व कोल्हान के अलावा रांची, खूंटी, रामगढ़, हजारीबाग और गुमला में कुछ जगहों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। मौसम केंद्र की ओर से 11 और 12 मई को बारिश और वज्रपात को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं दक्षिणी, उत्तर पूर्वी व मध्य भाग में मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ हल्की बारिश हो सकती है। लड़खड़ा रही हेमंत सोरेन की कुर्सी। Jharkhand में राजनीतिक तापमान चढ़ा हुआ है। विधायकों की सदस्यता को लेकर खतरे के बादल मंडरा रहे हैं। खनन पट्टा मामले में जवाब के लिए भारतीय निर्वाचन आयोग ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को मंगलवार तक का समय दे रखा है। जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री की तरफ से जवाब देने के लिए समय भी मांगा जा सकता है। मुख्यमंत्री इस संबंध में कानूनी विशेषज्ञों से मशाविर ले रहे हैं। बताया जाता है कि निर्वाचन आयोग से अतिरिक्त समय मिलने में दिक्कतें आएगी, क्योंकि सीएम को दिए गए नोटिस में जिक्र है कि 10 मई तक जवाब नहीं मिलने की स्थिति में एक तरफा कार्रवाई की जाएगी। निर्वाचन आयोग अपने मंतव्य से राजभवन को अवगत कराएगा। आईएएस पूजा के सीए पर सीएम हेमंत का नाम लेने के लिए दबाव। Jharkhand में अब हेमंत सोरेन सरकार और मुख्य विपक्षी दल बीजेपी के बीच बयानबाजी की राजनीतिक दो कदम आगे बढ़ती नजर आ रही है। बता दें, ईडी की छापेमारी के बाद बीजेपी के द्वारा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नाम घसीटे जाने के बाद जेएमएम के नेता और कार्यकर्ता सड़क पर उतर आए हैं। अब प्रदेश की राजनीति सड़क पर उतर आई है। जेएमएम जिला कमेटी के द्वारा रविवार को बीजेपी प्रदेश कार्यालय पर प्रोटेस्ट का कार्यक्रम किया गया। रांची के हरमू मैदान से जेएमएम के नेता और कार्यकर्ता झंडा बैनर के साथ इस प्रोटेस्ट में शामिल हुए। यात्रियों की सुरक्षा पर रेलवे का बड़ा फैसला। भारतीय रेल ने बड़ा फैसला किया है। अब चलती ट्रेन में छेड़छाड़, लूटपाट, मारपीट, झगड़ा या अन्य किसी वारदात से यात्रियों को सुरक्षा देने के लिए रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स को बॉडी ऑन कैमरा से लैस किया जाएगा। इसकी शुरुआत रांची रेल मंडल से हो रही है। यहाँ तैनात आरपीएफ को और हाईटेक बनाया जा रहा है। अब उन्हें ट्रेन में यात्रियों की सुरक्षा को लेकर रेलवे सुरक्षा बल को अत्याधुनिक उपकरणों से लैस किया जा रहा है। आरपीएफ की escort party body on camera से लैस होगी। एस्कॉर्ट पार्टी के ट्रेन में चढ़ते ही यह कैमरा ऑन हो जाएगा। इसकी मदद से चलती ट्रेन में अगर कोई घटना होने पर उसकी रिकॉर्डिंग हो सकेगी। ट्रेन में होने वाली गतिविधियों पर नज़र रखी जा सकेगी।
पलामू में हेमंत सरकार का पुतला दहन। भारतीय जनता पार्टी के पलामू जिला इकाई ने रविवार को छह मुहान पर हेमंत सरकार का पुतला दहन किया है। इससे पहले स्थानीय गीता भवन के निकट से निकले भाजपाई हेमंत सरकार के पुतले के साथ प्रदर्शन करते हुए छह मुहान पहुँचे। यहाँ आयोजित एक नुक्कड़ सभा की अध्यक्षता भाजपा जिला अध्यक्ष विजय नंद पाठक ने की। कहा कि राज्य की हेमंत सरकार भ्रष्टाचार की पर्याय बन गई है। इसके सत्ता के संरक्षण में राज्य के सरकारी पदाधिकारी लूट खसोट में जुट गए हैं। लातेहार में टाना भगत पंचायत चुनाव के बहिष्कार पर अडिग। लातेहार जिले के बालूमाथ प्रखंड स्थित मासियातू गाँव के ठाकुरबाड़ी में आदिवासी टाना भक्तों की जुटान रविवार को हुई। इस बैठक में टाना भक्तों ने पंचायत चुनाव के बहिष्कार करने की बात कही। इस कारण इस पंचायत चुनाव में वोट नहीं देने पर जोर दिया। साथ ही संविधान की पांचवी अनुसूची का हवाला देते हुए राज्य में कराए जा रहे पंचायत चुनाव को असंवैधानिक करार किया है। बता दें, बैठक की अध्यक्षता करते हुए परमेश्वर टाना भगत ने कहा कि संविधान में पांचवी अनुसूची क्षेत्रों में जनजातीय लोगों को अधिकार दिया गया है। लातेहार समेत कई जिला पांचवी अनुसूची में आता है, इसलिए यहाँ पंचायत चुनाव कराया जाना हमारे अधिकारों का हनन है। मातृत्व स्वास्थ्य मामले में Jharkhand का प्रदर्शन सबसे बेहतर। Jharkhand की माताएँ पड़ोसी राज्यों की तुलना में मातृत्व प्रजनन स्वास्थ्य में मजबूत है। मेटरनल मोर्टेलिटी इन इंडिया के स्पेशल बुलेटिन 2017-19 की रिपोर्ट के अनुसार राज्य में मातृ मृत्यु दर पड़ोसी राज्यों से बेहतर है। वहीं राष्ट्रीय आंकड़ा भी हमारी स्थिति बेहतर है। राज्य में मातृ मृत्यु दर इकसठ प्रति लाख है, जबकि बिहार में यह 130, उड़ीसा में 136, उत्तर प्रदेश में एक सौ सड़सठ, छत्तीसगढ़ में 160 और पश्चिम बंगाल में 109 है। गिरिडीह में गोबर से इको फ्रेंडली ईंट बना रहे हेमलाल। गिरिडीह के जमुआ प्रखंड के रहने वाले हेमलाल महतो का startup JSPR agro private limited गोबर से ईंट बना रहा है। यह ईंट पूरी तरह से इको फ्रेंडली है। इससे बने घरों में रेडिएशन का असर काफ़ी कम हो जाता है। साथ ही इससे तैयार घरों का तापमान सामान्य ईंटों से बने घरों की तुलना में 8 से 10 डिग्री सेल्सियस तक कम हो जाता है। गोबर के इस्तेमाल से बनी ईंट काफ़ी उच्च तापमान झेल सकती है। हेमलाल महतो की ईंटों की गुणवत्ता पर आईआईटी, आईएसएम जैसे संस्थान ने अपनी मुहर लगा दी है। उन्होंने इस ईंटों को संस्थान के विशेषज्ञों की देखरेख में विकसित किया है। अब वह इसका व्यावसायिक उत्पादन शुरू कर रहे हैं।
आज अंडमान से उठेगा आसनी चक्रवात। Jharkhand में आज के बाद चक्रवाती तूफान आसनी का असर दिखेगा। दक्षिणी अंडमान सागर के ऊपर शुक्रवार को निम्न दबाव का क्षेत्र बनने से चक्रवाती तूफान आसनी आने के आसार हैं। मौसम विभाग ने इस तूफान के आंध्र प्रदेश और उड़ीसा तट पर अगले सप्ताह की शुरुआत तक पहुँचने की आशंका जताई है। तूफान का असर Jharkhand और बंगाल में भी नजर आने की संभावना है। तूफान का असर Jharkhand में पड़ने की पूरी संभावना है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया कि Ranchi और इसके आसपास 8 मई तक आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे। वहीं 9, 10, 11 व 12 मई को बारिश की संभावना है। 12 से 14 वर्ष के बच्चों को टीका देने में सबसे पीछे Ranchi. लक्ष्य के मुताबिक 12 से 14 साल के बच्चों को टीका देने के मामले में Ranchi जिला सबसे पीछे है। सिर्फ 24 फीसदी बच्चों को ही कोरोना टीका दिया गया है। बता दें कि Ranchi जिला के एक लाख चालीस हज़ार आठ सौ अठारह बच्चों को कोरोना टीका देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इसकी तुलना में सिर्फ चौंतीस हज़ार दो सौ ग्यारह बच्चों को ही टीका दिया गया है। टीका देने के मामले में सबसे आगे सिमडेगा जिला है। यहाँ कुल लक्ष्य के मुताबिक तिरानवे फीसदी बच्चों को टीका दे दिया गया है। धन्यवाद।